मॉब लिंचिंग खाली नहीं, बंधक बना के मानसिक रूप से आप किसी को गुलाम बना के रखना ही झारखंड मुक्ति मोर्चा का आचरण बना हुआ है। ये 19 साल तक किसी ने झंडा ना लगाया था, वहाँ पर लोगों ने अपने घर पे झंडा लगाए तो झारखंड मुक्ति मोर्चा को तकलीफ हो गया। सुदेश महतो जी यहाँ आएंगे, सभा करेंगे तो हमारे घर परिवार के सामने ये अंतर पैदा कर देंगे। <laughs> मैं ही कभी डरा, मैं झारखंड आंदोलनकारी रहा साहब। इन लोग का झारखंड आंदोलन में पसीना ना बहाया हुआ। मैंने बिहार का लालू जी का तांडव देखा है, हमने सहा है, मैंने जेल की यातना सही है। अभी ये सारे लोग मेरे कदर और उस आंदोलन में ये बच्चे होंगे आज के दिन में। ये राज्य के लिए जिनका कोई समर्पण नहीं, जिनको कर्तव्य बोध नहीं है, वैसे लोग शासन में आ गए। ये हो सकता है कि आप इस तरह से करके शासन में तो बैठ सकते हैं, लेकिन कर्तव्य निर्वाह बहुत बड़ा विषय है और जिसके जहन में राज्य सेवा ना होगा वो कभी भी लोगों का सेवा ना कर पाएगा।
डुमरी उपचुनाव में प्रचार प्रसार जोरों से है। इस वक्त हमारे साथ सुदेश महतो जी हैं। कल देर रात एक जो तस्वीर निकल करके आई वो लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए बहुत ही शर्मनाक एक कह सकते हैं। क्या बोलेंगे उस पर? लगातार आप ये बोल रहे हैं कि इस तरीके से काम किया जाए।
मैंने प्रारंभ से कहा था, जो मेरी शंका थी झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेता कार्यकर्ता ने उसको सत्यापित कर दिया। मैंने शुरू से कहा था, मैं लोगों के वातावरण और यहाँ के 19 साल के शासन के पीछे मैंने कोई डेवलपमेंट या उसके तर्क को देते हुए जब नहीं देखा तो मैंने कहा था कि यहाँ भाई के वातावरण पर चुनाव लड़ा जाता है और वही स्थिति वहाँ दिखा जब वो गांव में जहाँ उन्होंने कहा कि 19 साल तक किसी ने झंडा ना लगाया था, वहाँ पर लोगों ने अपने घर पे झंडा लगाए तो झारखंड मुक्ति मोर्चा को तकलीफ हो गया। यहाँ किसी दूसरे पार्टी का सभा ना हुआ है तो उनको ये तकलीफ हो गया कि सुदेश महतो जी यहाँ आएंगे, सभा करेंगे तो हमारे घर परिवार के सामने ये अंतर पैदा कर देंगे। मैं कहता हूँ कि अगर उनके लिए उनका घर था, उनका परिवार, उनके वोटर थे, ये अगर सुरक्षित रखना रहता तो उनके दिए हुए वादे को पूरा करके सुरक्षित रख सकते थे। आपने अपना काम पूरा ना किया, जनता के इरादों को दबाकर आप नहीं चल सकते। ये आचरण लोकतंत्र के लिए भी नहीं और राजनीति के लिए अच्छा नहीं है। अच्छा होता ये सरकार जो चल रही है, सरकार के मुखिया इस आचरण से बाज आए। ये आचरण उन्हें और उनकी राजनीति को कभी अच्छे जगह जाने नहीं देगा।
पहले तो आप बोल रहे थे भाषणों में, कल आपका सामना भी हुआ, देर रात आप अलग-अलग पंचायतों में जा रहे हैं, प्रखंड अलग-अलग गांवों में जा रहे हैं, तो मतलब क्या सुदेश महतो को डर भी लग रहा है क्या?
नहीं, मैं ही कभी डरा, मैं झारखंड आंदोलनकारी रहा साहब। इन लोग का झारखंड आंदोलन में पसीना ना बहाया हुआ। मैंने बिहार का लालू जी का तांडव देखा है, हमने सहा है, मैंने जेल की यातना सही है। अभी ये सारे लोग मेरे कदर और उस आंदोलन में ये बच्चे होंगे आज के दिन में। ये राज्य के लिए जिनका कोई समर्पण नहीं, जिनको कर्तव्य बोध नहीं है, वैसे लोग शासन में आ गए। ये हो सकता है कि आप इस तरह से करके शासन में तो बैठ सकते हैं, लेकिन कर्तव्य निर्वाह बहुत बड़ा विषय है और जिसके जहन में राज्य सेवा ना होगा वो कभी भी लोगों का सेवा ना कर पाएगा।
आप लोग कोई कंप्लेन भी कर रहे हैं या फिर चुनाव?
मैं कंप्लेन किया, मेरे चुनाव आयोग में मेरे लोग गए हैं, आज रांची में भी वहाँ पर चुनाव आयोग में गए हैं और लोकल भी हम लोगों ने कहा ये काम शासन का है और शासन ऐसे कैसे हो सकता है जब मेरे कार्यक्रम सार्वजनिक रूप से दिए हुए हैं, कार्यक्रम की नोटिस पड़ी हुई है, उसके बाद भी अगर कार्यकर्ता बन के शासन के लोग काम करेंगे तो ये बड़ा दुखदाई होगा। शासन को अपना कर्तव्य निभाना चाहिए।
एक जो चीज़ देखने को मिल रही है कि अल्पसंख्यकों का भी एक झुकाव आपके तरफ आपकी सभाओं में अल्पसंख्यक लोग के समुदाय के लोग पहुंच रहे हैं। कल मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने एक बड़ा आरोप लगाया है आपके ऊपर कि AIMIM के उम्मीदवार को जो है आप लोग पीछे से फंडिंग कर रहे हैं।
देखो, ये अभी वो सौदागर लोग हैं, सौदागर की ये आदत रही है। ये उन्नीस सौ तिरानबे में भी इस राज्य का सौदा किए, अब यहाँ के पब्लिक का सौदा कर रहे हैं। ये गणित उनको अच्छा लगता है। कौन पार्टी कहाँ किनके लिए वोट करे उनकी जिम्मेदारी, हाँ, लेकिन इस जिस कौम को उन्होंने डर और भय दे के रखा था, जिसको कहीं ना कहीं सामाजिक रूप से दूरी बना के रखे थे, वो समाज खड़ा होकर विकास की राजनीति के लिए तैयार हो रहा है। उसके प्रत्यक्ष उदाहरण आप गांव के मेरे चौपाल पर आप देख सकते हैं। वो सीधे आएंगे, आ रहे हैं, उनका नेतृत्व आ रहा है और बड़ी तादाद में यह समाज हमारे साथ कदम ताल करेगा।
एक आखिरी सवाल है सर कि मुख्यमंत्री थोड़ी देर पहले सभा कर रहे थे, वो भी चूंकि सबको ही समझ रहे हैं कि अल्पसंख्यक वोटर जो है वो काफ़ी मायने रखेंगे इस उपचुनाव में। आज उन्होंने एक चीज़ कहा अपने चुनावी मंच से कि 2019 के बाद अल्पसंख्यक जो हैं वो अमन चैन से जी रहे हैं, मॉब लिंचिंग नहीं हो रहा है, पहले मॉब लिंचिंग होता था।
उनके अपने घर क्षेत्र में भी मॉब लिंचिंग का केस आया, उसका जवाब दे देते खड़ा होकर। मॉब लिंचिंग खाली नहीं, बंधक बना के मानसिक रूप से आप किसी को गुलाम बना के रखना ही झारखंड मुक्ति मोर्चा का आचरण बना हुआ है। ये समाज को आगे बढ़ने का, जीने का और समाज की जो तादाद है उस हैसियत की राजनीति करने का अधिकार है। आपने उनको गुलाम बना के रखा है। ये गुलामी का जंजीर टूटेगा, ये समाज बाहर आएगा और बराबर की भागीदारी का राजनीति करेगा।
आठ तारीख को क्या होगा?
केला का मेला।